प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आफ जाइन दोस्तों आप सभी का हार्दिक्स हो गते हैं भारत इस इंडिया पर आश्या करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे तो आज में आपके लिए टेस्ट और एक इंट्रस्टिंग वीडियो लेकर आएं ज चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मैं आपके से लेटिस इंट्रस्टिंग और इन्फरमेटिव वीडियो लाते रहें तो चलिए साथ मिलके ये वीडियो देखते हैं जैहिंद जैब भारत साथ हैं जी साजित तार्ड साब बहुत शुक्रिया सर क्या जापाएं माय प्लजर तैंक्यू राजू तैंक्यू सबसे पहले बात करेंगे जिनोफोबिक की जो बड़ा एक शोर है और डॉक्र जेशंकर ने भी जो है काफिस ट्रिकली जवाब दिया है इसके उपर देखें आरजू एक तो इस पे जिनोफोबिक क्या उन्होंने जिकर किया है किसी फंड रेजर पे वाशने डी सी के अंदर जो बाइडन साब ने और जापान और उन्होंने भाशन देने की कुश्की जापान को और भारत को के दोनों को कि जी आप इमिग्रेट्स के खलाफ ह हलांके बाइडन साब को ये नहीं पता कि एक तो आपका डेमोग्राफिक जियोग्राफिक और कल्चर बिल्कुल और रिलिजिन भी वो पिल्कुल डिफरेंट है जापान से भी और भारत से भी आप उसके से आप उनको क्यों अपने आपको उनसे कंपेर कर रहे हैं दूसरा इनोंने गिला किया है कि जि जैपान को बारत की अकानमी को प्रॉल्म है जिनोफोबिक होने के वाईसी एमिग्रेशन के खलाफ भारत की अकानमी आप से छे दफास ज्यादा स्पीड पे तरक्की कर रही है आपको इनालजी नहीं है आप किस तरह की बातें कर रहे हैं अर diplomatic relationship खराब होते हैं उनके साथ भारत के सोस वैसे इनों आजकल खराब किये वे हैं आपने देखा होगा कि एक बलाक बना पड़ा है भारत के खिलाफ जिसमें अमेरिका, कैनेडा, अस्ट्रेलिया और दूसरे कंट्रीज भी हैं जो मैं हमेशा ये रहता हूँ के एक तो इन सब कंट्रीज को तिश्वीश है भारत की तरक्की की भारत की एट पॉइंट सिक्स परसंट, एट पॉइंट फॉर परसंट अकानमी जो है उस पे वो इनको बरदाश नहीं हो रही है और जाहर है यह रुके गानी सिलसला यह आगे इसी तरह जाएगा और दूसरा कुछ चीज है और भी आपके रीजिन के अंदर भी चेंज हो रही है मैं आगे चलके उस पर बात करता हूँ लेकिन डाक्टर जेश शंकर ने इसके बारे में एक इंटर्वीव में बात किया कि हम पारा हमारा तो वी आर मोर प्लूरेड प्लूरेड कंट्री है हम और वाकी मैं अगरी इस बात से करूँगा कि ज्यादातर अमेरिकन्स को इस चीज़ का अंदाजा नहीं है भारत के अंदर 121 जबाने बोली जाती है 12 तो उनकी आफिशल लाइंग बेचे हैं आप यह देखें कितने डिफरेंट किसम के कल्चर मिलके कल्चर मिलके कठे रहते हैं बलके मैं यह समझता हूँ भारत की खुबसूरती ही उसका सैकलर आइडियाज और उसका लोग करते रहते हैं इदर से उदर कभी बीजेपी वाले तरप रहे हैं कभी दूसरे तरप रहे हैं लेकिन यह हकीकत है कि इंडिया भारत इस सेकुलर कंट्री लोग इसमस्थ बातें कर रहे हैं कि शायद अगले दफ़ा बीजेपी शायद कार्सिचूशन भी चेंज कर दे उनका जिस तरह उनको जो पसांद आया अपने कंट्री के अंदर जो वो मरजी करें लेकिन यह जो बाइडन साब ने जयाती की है और दूसरा मैं समय तहूं कि अमेरिका को आप कोई हक नहीं पहुंशता कि दूसरे कंट्री को अपने वो अपनी आइडियालोजी इंफोर्स क करने के कोशिश करें ठीक हैं अगर आप यह बात करते हैं आप शिनोफोबिक नहीं हैं आप immigration चाते हैं अप लोगों को चाते हैं इमिग्रेशन की आलत देख लें एकिती लाख लोग पर मंथ के साब से लीगल आ रहे हैं बार क्राश क अधे इसको आप इम्मीडेशन कहेंगे आप ऊसको कहेंगे कि वी है वी लफ इम्मीडेशन वी लफ इमिग्रेश्ट आởहे हैं उसको पता ही नहीं उनके चिनर्म फिर आपको इमिग्रेशन से मुहबत है डानल्ड ट्रम साब ने तो स्टेटमेंट दे गया कि उन्हों ने आते ही 15 से 20 मिलियन लोगों को आर्मी स्टाइल, मिल्टरी स्टाइल पर डिपोर्ट करेंगे वो मैं खुद एक conservative हूँ, मैं खुद एक Republican हूँ, मैं खुद immigration के हाक में हूँ, लेकिन legal immigration अगर जिसने यहां आना है, सबसे पहले उसे यह पता होना चाहिए, कि वो एक Christian country में जा रहा है मैं अपने भाईयों की बात करना हूँ, यह जो हमारे जिहादी elements सिहां आ जाते हैं, यहां आके कहते हैं कि अमेरिका के अंदर शरिया लगाएंगे, लंदन जा के कहेंगे, हम शरिया इन्फोर्स करेंगे, उनके लिए कि तुमें Christian country में आ रहे हो भाई, यह पहले सोच के आओ, अगर तुम Christian values की respect नहीं करते तो प्लीज भाईजन कही और जाओ, साओधी रेविया जाओ, यहां माता हो आप, और दूसरा, अगर immigration करनी ही है आपने, पॉइंट बेस करें जिस तरह Canada करता है, जिस तरह Australia करता है, प हां पे लोग जो है, वो आके, अब देखेंगे हैं, दो प्रावलम तो, आर्जू अब एक खालस्तान, एक Canada के अंदर एक खालस्तान मूवमेंट बन चुकी है, तरी मूवमेंट है, और अफसोस के साथ, उसके उपर religion चिड़ा दी है, उसके उपर, कहते खालस्तान है, खालस बन चुका है, इस वकट जो खालस्तान की बात करना एक फैशन बन चुका है, लेकिन इसकी वज़ा ये है, कि वहाँ पे मेरे जो भाई पजाबी भाई आये हैं, वो ज्यादा तालीम याफ़ता लिए, अगर तालीम का, तालीम से अगर आपने करनी है, रफरंड, अच्छा आपने खालस्तान, आप, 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 कैनिडा के अंदर इस वकट दो चार गुरदवारे हैं, जहां पर वो इस वकट जो निजर साब कभी चल रहा है, कोई ज्यादा उसकी सपोर्ट हासल नहीं है, लेकिन एक हवा बन चुका है, और यही होता है, कि जब तालीम याफ़ता इमिग्रेट ना आएं किसी जगा पर आके तो वो वहाँ पर आके भी, बजाए उस क्मुनिटी का हिस्सा बनना, तरक्की का पाइस बनना, तो इस तरह की चीज़ें करते हैं, आप से और धाई सो मिलिए आपके जो 25 क्रोड मुसलमानों से, पाकस्तानियों से, यह सवाल है, और यारा बिलियंड डालर की प्रापटी आपने दुबई में ले लिए, कैसे ले लिए, अब फिर लोगे, अब तो आदा दुबई ले लिए, अब तो आदा अबूस अभी ले लोगे आप, आप तो मेरे खाल में गल्फ सारा खरीद लोगे आप, क्यों? क्योंको अड़े ये हैं, कि इंडिया के साथ भी उनके रिलेशनिशिफ ठीक नहीं है, तो इंडिया को भी साथ सनब करना, या फिर वहां बैटना, बलके ये आजकर जो बात सारी चल रही है, खिर अड़े तो भारत ने तो फिर पहले भी नहीं देने थे, अगर वो मांगते भी उनसे, कि आपके आर्मी चीफ जो पिछली दफ़ाए हैं, उसके बाद चीज़ें मजीद स्पीड अप हुई हैं, आपके रिलेशनिशिप की भी, और आपके तीन-चार, इस वकद तीन-चार स्टेट डिपार्टमेंट के और पेंटागन के लोग, हाई लेवल के लोग जो हैं, वो प जिल मिल शुरू हो जाएगी, कहते ना, कि ताजा हवा के जोंके चलने शुरू हो जाएंगे, उस तरीके से ज्यादा लोग बिलियनर तो नहीं बनेंगे, लेकिन मेरी प्रडिक्शन है, पाई से दस पाकस्तानी, नए, बिल्कुल फ्रेश, वो बिलियनर बनेंगे, जिस तर वो कुर्सियां घूमती है, वो मीता बचन तो सामने बैठा बंदा होता है, उसको खुद पता नहीं होता, वो फिर उससे पूछते हैं, आप कहां से आये थे, आपने क्या देखा है, आपको रात को नहीं नहीं आई, आप सुबह उठ गए, आपने खाया क्या था, तो वो य ही हो रहा है, कि कुर्सियां घूम रही है, अमेरिकन आप ऐसी किस तरह इस तरह, तो इस वक्त वो देख रहे हैं, आपके जो दस लोग हैं, इस वक्त वो कश्मकश में हैं, कि उन में से किस की किस के नाम यह तुरह अम्तियाज निकलेगा, लेकिन इस वक्त प्रापर्टी ड प्रप्राप्रेटी डीलर है उन्होंने उर्दू और प्रिजबी जबान सीखने शुरू कर दिया लेकिन सर दस में से आठ तो फॉजी और एजनसी कही होंगे दो वालिटेशन निकलाएंगे ज़्याद से जबी होंगे तो पाकसा नहीं ना मैं कौन सा कहरो हूं पाकस्तानी भी तो आपके फॉजी भाईजान फ्रेंच थोड़ी जर्मन तो इन पाकसा नहीं है न जो भी होगा फ्राडिया हो तो जज़ भी हो सकता है फ्राडिया हो तो कोई हो सकता है यह क्या है अपनी मां के कपड़े तो कोई भी भाड़ सकता है उसके लिए फॉजी होना जरूरी थोड़ी पाकस्तान को तबाह करना को यह तो मुझे आर्जू आपने तो नाम ले दिया फॉजी होंगे ठीक है जाजी ठीक है आपके व्योरोक्रेसी ठीक है आपकी स्यासादान ठीक है आपके तो सबका एक ही आल है अब ही एक ही जैसे है जो आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंतर देखा होगा और हमेशा की तना आर्जू काजमी जी और साजी ताड़ा साब का यह पूरा डिसकुशन आपको काफी पसंद आयोगा और इस वीडियो मे हलात है वो बत से बतर होते जा रहे है जाए वो इमिगरेंट्स के द्वारा किया गया क्राइम हो या खुद उनके जो लोकल लेवल पर क्राइम्स हो रहे है वो दिन बर दिन बढ़ते जा रही है तो खुद अमेरिका की अपने गिरेबान में ज्हांकना चाहिए इससे पहले कर दो कर दो